दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बेहतर होंगे। भाइयों बहुत लोगों के मैसेज आ रहे थे और बहुत लोगों के व्हाट्सएप, टेलीग्राम्स आए हैं कि FORM FILLUP को लेकर एक वीडियो बना दीजिए। सेवनटीन बीपीएससी का फॉर्म आ गया है, काफ़ी लोगों ने भर भी लिया होगा। जो लोगों ने नहीं फिलअप किया उन लोगों के लिए वीडियो है। आप देख सकते हैं कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स और कैसे आपको FORM FILLUP करना है। इसके लिए एक छोटा सा वीडियो मैं ये पांच मिनट का बनाने जा रहा हूँ। ध्यान रखिएगा, ये बीपीएससी का साइट है। आप सबसे पहले बीपीएससी को ऑन करेंगे और अप्लाई ऑनलाइन में, जैसे अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है ना। सॉरी, ये अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करेंगे तो यहाँ आ जाएंगे आप। अप्लाई ऑनलाइन क्लिक करने के बाद जैसे ही आप बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन पे आप क्लिक करेंगे, आ जाएगा आपका ये फॉर्म, यानी ये बीपीएससी का साइट जहां से आप फॉर्म को फिलअप करते हैं। प्यारे भाइयों, जिन लोगों ने सिक्सटी नाइन्थ में किया है, सिक्सटी नाइन्थ में किया है, उन लोगों का तो सिर्फ आईडी पासवर्ड डालना है। आईडी पासवर्ड डालेंगे या उन या नहीं उनको याद है तो फॉरगेट कर लेंगे। फॉरगेट भी बताएंगे फॉरगेट कैसे करना है। जो लोग न्यू रजिस्ट्रेशन वाले लोग हैं वो आएंगे यहाँ वन टाइम रजिस्ट्रेशन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में ओटीआर कहते हैं। आप यहाँ से क्लिक करके आप जा सकते हैं और डिटेल अपना भर सकते हैं। ओटीआर में क्या क्या लगेगा अभी हम बताते हैं। पहले उनके लिए जो सिक्सटी नाइन्थ में FORM FILLUP तो किए हैं, लेकिन उनका क्या हुआ है, आईडी पासवर्ड नहीं याद है, तो वो यहां से जाएंगे और फॉरगेट करके अपने आईडी पासवर्ड को, आईडी पासवर्ड सेंड हो जाता है आपके आईडी पर, मेल पर, और मेल से आप पुटअप कर सकते हैं या मैसेज भी जाता है आपके फोन नंबर पर, रजिस्टर्ड फोन नंबर पे। दो तीन जानकारी जो बीपीएससी ने आपको दिया है कि आप अपने ओटीआर में जो सिक्सटी नाइन्थ वाले लोग हैं उसमें भी अपने फोन नंबर, अपने ईमेल और साथ में अपने जो ईडब्ल्यूएस वगैरह सर्टिफिकेट है उन सब के डिटेल्स को एडिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट नहीं बल्कि कैटेगरी को आप एडिट कर सकते हैं बहुत आसानी से, बहुत आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा। एडिट का ऑप्शन उसमें दिया हुआ है। जैसे आपको मैं दिखा देता हूं, एक भरे हुए फॉर्म को दिखा देता हूं, ध्यान से देख लीजिएगा। ये भरा हुआ फॉर्म है, इस फॉर्म को आप देख सकते हैं। इस फॉर्म को जैसे ही हमने लॉग इन किया है, सिक्सटी, सिक्सटी नाइन्थ वाला है, तो इसमें क्या-क्या डिटेल चाहिए था और कौन क्या-क्या भरा गया है, ये सारा डिटेल जिन लोगों ने सिक्सटी नाइन्थ में दिया है उनका पूरा डिटेल दिखा देगा। सिक्सटी नाइन्थ का डैशबोर्ड बता देगा कि कितना स्कोर आया है, आप मेंस में क्वालिफाई थे नहीं थे, अदरवाइज सारा चीज। खैर आइए आगे हम मेजर पॉइंट पे चलते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट कौन-कौन सी जरूरत होगी। तो आप देख लीजिएगा डॉक्यूमेंट्स जो मेजरली जरूरत होगा, ये सारे डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स और डॉक्यूमेंट्स में हम आपको बता दे रहे हैं। बेसिकली लिखा हुआ लिखकर हम आपको दिखा दे रहे हैं क्योंकि प्राइवेसी के कारण सारा डिटेल हम यहाँ दिखा नहीं सकते हैं किसी का भी। तो देखिए डॉक्यूमेंट में क्या-क्या रिक्वायर्ड है। यदि आप रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं या आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया है तब तो आपको डिटेल क्या अपडेट करना होगा। आप चाहेंगे तो बेसिक डिटेल्स को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ ऑलरेडी अपडेट जो 69 में भरे हैं उनके लिए एडिट का ऑप्शन है, नंबर, ईमेल और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट, रिजर्वेशन सर्टिफिकेट, इन सब में आप कर सकते हैं। अब आइए अभी नॉर्मली आपको डॉक्यूमेंट्स की कौन-कौन सा जरूरत होगा और क्या सावधानी बरतना होगा, इसमें आपको ध्यान रखना होगा। प्यारे भाइयों, सबसे पहले बेसिक डिटेल यानी नाम, Name, father's name, mother's name and all that, है ना, जो आपको उसमें पुट करना है रजिस्ट्रेशन में। उसके बाद आधार नंबर, आधार नंबर डालेंगे और उस आधार का पीडीएफ आगे आपको मिलेगा। यदि कोई आधार नंबर किसी के पास आधार नहीं है या आधार नहीं डालना चाहता है तो उनको 200 नंबर एक्स्ट्रा देना होगा बीपीएससी को for the purpose of your documentation, है ना, 200 रुपए एक्स्ट्रा देना होगा। आगे आप यदि बिहार के हैं तो डोमिसाइल लगेगा और यदि आप बिहार के नहीं है तो डोमिसाइल नहीं लगेगा। ये डोमिसाइल मिनिमम आरओ लेवल का होना चाहिए, यानी जो आपके ब्लॉक लेवल है वो उस लेवल का होना चाहिए। उसके अलावा प्रयास आपको ये करना होगा कि ये डोमिसाइल एक साल से ज्यादा पुराना ना हो तो ज्यादा बेहतर है, एक साल से ज्यादा पुराना ना हो तो ज्यादा बेहतर है, बेहतर रहेगा। उसके बाद जिन लोग, जो लोग कैटेगरी में है, OBC, EBC, SC, ST, EWS, PH, OH, जो लोग भी दिव्यांग से लेकर और है ना जिस भी कैटेगरी में है उनको कैटेगरी का सर्टिफिकेट मेंशन करना होगा और कैटेगरी मेंशन करना होगा कि आप इस कैटेगरी में आ रहे होंगे और इस कैटेगरी का सर्टिफिकेट भी आपको मेंशन करना होगा, ध्यान रखिएगा। ये सर्टिफिकेट ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, एक साल से पुराना ज्यादा होने पे मामला खराब हो सकता है। तो रजिस्ट्रेशन के लिए मामूली सा डिटेल है, बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अब आइए चलते हैं, जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको करना होगा पेमेंट, और पेमेंट करने के बाद ही आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उस फॉर्म को फिलअप करने के में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे आइए देख लेते हैं। करेंगे प्यारे भाइयों, आप पेमेंट करेंगे, ध्यान रखिए पेमेंट करने के बाद क्या-क्या चाहिए। एजुकेशनल डिटेल, एजुकेशनल डिटेल यानी आपके सारे टेंथ के सबसे पहले तो मूल प्रमाण पत्र, जिसको ओरिजिनल सर्टिफिकेट के नाम से हम लोग जानते हैं, मूल प्रमाण पत्र ही चाहिए। टेंथ का तो मूल प्रमाण पत्र ही चाहिए, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा ट्वेल्थ का डिटेल्स भरेंगे। उसके अलावा ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन जो लोग हाल ही में किए हैं, नजदीक किए हैं, ध्यान रखिएगा उनके लिए प्रोविजनल अलाउड है, वो प्रोविजनल भर सकते हैं, लेकिन प्रोविजनल दो साल से पुराना नहीं होना चाहिए, ध्यान रख लीजिएगा। जो लोग दो साल से पुराना प्रोविजनल डालेंगे बीपीएससी हो सकता है उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दे या जो भी हो, लेकिन आ, नियम यही कहता है या समझ भी यही होनी चाहिए कि दो साल से पुराना प्रोविजनल आपका नहीं होना चाहिए, उसमें मूल प्रमाण पत्र ही आपको देना होगा, दो साल से ज्यादा आपको ग्रेजुएशन किए हुए हो गया तो। उसके अलावा जिनके पास पीजी है, जिसके पास लॉ है, जिनके पास एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है, वो मेंशन कर सकते हैं, सर्टिफिकेट ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज कोई बात नहीं। आगे आपको सिग्नेचर हिंदी और इंग्लिश में चाहिए, आपको पता ही है हिंदी और इंग्लिश में सिग्नेचर। उसके बाद फोटो फ्रॉम फ्रॉम वेब, यानी वेब से, यानी सामने ही फोटो वेब कैमरा से आपका फोटो खींचा जाएगा और वो आपके बीपीएससी को उस फॉर्म में पुटअप होगा, मेंशन होगा। वेब कैमरा से जब आप फोटो खींच रहे होंगे तो आपको बस थोड़ा सा बारीक सा ध्यान रखना है कि या तो आपको बैकग्राउंड ग्रीन या व्हाइट हो, इससे ताकि फोटो की विजिबिलिटी क्लियर आए।
और कोई बात नहीं है, ठीक है? तो लगभग मैंने पूरे डॉक्यूमेंट्स को बता दिया, मैंने बता भी दिया। फॉर्म किसी के फॉर्म को डिटेल्स को ओपन करके दिखाना उचित नहीं है प्राइवेसी को लेकर, नहीं तो मैं वो भी दिखा देता। अब आगे इसके अलावा किसी को कोई समस्या हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट दे दीजिएगा, हम एक और वीडियो बना देंगे। थैंक यू, उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। यदि कोई समस्या फॉर्म भरने से आ रहा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट आपका खुला हुआ है, कमेंट कर दीजिएगा, हम लोग उस पर वीडियो बना देंगे और आपको पूरा डिटेल बता देंगे। Thank you so much.